जिन्होंने 4000 किलोमीटर पैदल नाप दिए इस देश के जिद से कि मैं इस देश को जोड़कर रहूँगा। प्रधानमंत्री को हर बार कर्नाटक में चुप करा दिया जब प्रधानमंत्री इधर उधर की बातें बोल रहे थे।
और यूपी में?
अपनी पुश्तैनी सीट जो कि गढ़ माना जाता था अमेठी से हार गए। एमओयू पे हस्ताक्षर करके देश के जो गुप्त बातें हैं वो चीन के साथ साझा करना
सौ रुपए का टमाटर है, शतक आपने पेट्रोल को लगाया हुआ है, दोहरा।
में बहुत ही सतही जानकारी है, वो गंभीर नहीं है, मंद बुद्धि है।
बचपन में हम देखते थे सब्जी वाले के पास कोई जाता था तो धनिया मिर्चा तो ऐसे ही फ्री में डाल देते थे।
तभी कह रहा था तरस आता है।
नमस्कार दोस्तों, खबरी शो यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं हाजिर हूँ एक और मजेदार debate video के साथ। दोस्तों आज की debate video होने वाली है बीजेपी के प्रवक्ता Gaurav Bhatia और कांग्रेस पार्टी की जानी मानी प्रवक्ता Supriya shreenate के बीच में। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटा सा अनुरोध, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं या चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। चलिए मेन वीडियो स्टार्ट करते हैं।
अब राहुल गांधी फ्रंट फुट पर आकर ज़िम्मेदारी लेने से पीछे हट रहे हैं और इसीलिए उसी परिवार से प्रियंका जी को आगे किया जाएगा 24 के लिए। आप भी कांग्रेस पार्टी पर एक, एक दो तो जवाब दीजिए तैयारी पे।
राहुल गांधी वो व्यक्ति हैं जिन्होंने 4000 किलोमीटर पैदल नाप दिए इस देश के जिद से कि मैं इस देश को जोड़कर रहूँगा। पूरी सरकार, सारे ट्रोल मंत्री बनकर, सारे प्रवक्ता, सारे एमपी टूट पड़ते हैं। तो राहुल गांधी कितना बड़ा चेहरा है वो भाजपा के रिएक्शन से आपको पता चल जाना चाहिए। मुझे ये बोलने की जरूरत नहीं है, मेरे नेता हैं, मेरे इंस्पिरेशन है और मुझे रोज ऐसे अन्याय के खिलाफ लड़ने के लिए प्रेरित करते हैं। वो कितना बड़ा चेहरा और उनका क्या वजूद है वो भाजपा के राहुल गांधी के खिलाफ रिएक्शन से हो जाता है। वो मणिपुर पहुँचते हैं, उनको रोका जाता है। प्रियंका गांधी बिल्कुल लोकप्रिय नेता हैं, बहुत पॉपुलर हैं। उन्होंने एक मुश्त प्रधानमंत्री को हर बार कर्नाटक में चुप करा दिया जब प्रधानमंत्री इधर उधर की बातें बोल रहे थे, और बिल्कुल उनका बड़ा रोल होगा और होना भी चाहिए।
और यूपी में?
लेकिन यह कह देना, मैं रुक जाइए बता रही हूं, लेकिन यह कह देना कि क्या सही और क्या गलत, अरे सवा चार मिनट का प्रवचन इनका सुना, मुझे भी थोड़ा बोलने का मौका दीजिए।
वो नहीं बताएँगे।
राहुल गांधी की हैसियत ये अच्छी तरह से जानते हैं, इसमें मुझे बोलने की जरूरत नहीं है। इनके खेमे में लगी हुई है आग, आपके खेमे में मची हुई है भगदड़। मणिपुर जल रहा है, प्रधानमंत्री सबसे मजबूत बूथ की बात कर रहे हैं और रात को बैठ के मीटिंग कर रहे हैं। ये कितने मंत्री बदल लें, ये अब कुछ भी कर ले, बात बनने वाली नहीं है। जनता बात समझ चुकी है, जनता को समझ में आ चुका है कि मुद्दे महँगाई, बेरोजगारी, आर्थिक असमानता, टमाटर का शतक लगना, अडानी का महास्कैम, चीन का अंतर घुसना, पूर्वोत्तर राज्यों का जलना, मिजोरम असम में गोली चल रही है, अरुणाचल में चीन घुस गया है, नागालैंड से इन्होंने क्या समझौता किया,
मैं उत्तर दे दूँ?
आ रही हूँ आ रही हूँ पूरा करने दीजिए पूरा करने दीजिए आ रही हूँ सब।
अलग झंडा अलग वेदना का हमें किसी को नहीं पता है, और मणिपुर में जो चल रहा है वो दिख रहा है। तो असलियत की बात यह है कि इन लोगों से जब मुद्दों की बात करो तो इधर उधर भागते हैं।
गौरव जी शतकवीर महँगाई के मुद्दे पर।
नौ साल बाद वही झुंझुना।
हाँ हाँ बिल्कुल, मैं महंगाई पे भी आ जाता हूँ। देखिए मेरी साथी हैं, मैंने तो मुद्दे उठाए राजस्थान में श्री गंगानगर में सबसे महंगा पेट्रोल, मेरे को तो उत्तर मिला नहीं। मैंने तो बताया कैसे महिलाओं के साथ बलात्कार के सबसे ज्यादा मामले उत्तर प्रदेश से करीब करीब छह गुना राजस्थान में है, तो इन्होंने उत्तर नहीं दिया महिला अस्मिता पे। मैंने मुद्दा उठाया कि बेरोजगारी दर 26-27 प्रतिशत है, जो देश की बेरोजगारी दर है उससे करीब छह सात गुना ज्यादा। इन्होंने तो उत्तर ही नहीं दिया, आंकड़ों से देते। कभी अपनी बात भी आंकड़ों से करिए ना, हवा हवाई महल क्यों बनाते हैं। लेकिन मैं एक बात जरूर कहूंगा, राहुल गांधी वो व्यक्ति हैं, मैंने आचार्य प्रमोद कृष्णम जी का तो बताया ही है, लेकिन वो भ्रष्टाचार के आरोप पे बेल पर बाहर है। अपनी पुश्तैनी सीट जो कि गढ़ माना जाता था अमेठी से हार गए। चीन के साथ समझौता राहुल गांधी ने किया, आज तक उसको सार्वजनिक नहीं किया। मैं एक बात पूछना चाहूंगा, क्या यह पूछना उचित नहीं है राहुल गांधी जी, आप क्यों नहीं बाहर आके जो जनता सवाल पूछ रही है उसका उत्तर देते? ये चीन वाला समझौता मैं क्यों लाया? क्योंकि चीन बहुत अहम मुद्दा है। नरेंद्र मोदी जी के मजबूत नेतृत्व में हमने सुनिश्चित किया कि चीन को उसकी हैसियत पता चले और जमीन देके और एमओयू पे हस्ताक्षर करके देश के जो गुप्त बातें हैं वो चीन के साथ साझा करना, टेंट के नीचे हक्का नूडल खाना, ये तो राहुल गांधी का काम है।
टमाटर, प्याज, लहसुन, या आप भी नहीं खाते कुछ, इसका भी जवाब हो जाएगा भाई हम तो टमाटर भी नहीं खाते। सौ रुपए का टमाटर है, शतक आपने पेट्रोल को लगाया हुआ है, दोहरा शतक सरसों का तेल है। क्या बातें करते हैं आप लोग, मुद्दे की बात कब करेगा? और राहुल गांधी की जिस छवि की आप बात कर रही हैं ना अंजना जी, करोड़ों रुपए लगाकर राहुल गांधी जी की छवि को धूमिल करने का प्रयास किया भारतीय जनता पार्टी ने, लेकिन यह देश जान चुका है कि राहुल गांधी वो व्यक्ति है जो कालिख लगे कपड़ों से भी लोगों को गले लगाने में अचकचाते नहीं है। यह देश यह भी जान चुका है कि करोड़ों रुपए और बहुत सारे मीडिया प्रबंधन के बावजूद प्रधानमंत्री की रंगी पुती छवि पूरी तरह से ध्वस्त हो चुकी है, असलियत सबके सामने आ चुकी है।
ठीक है, ठीक। गौरव जी,
झूठ बोलिए तो चेहरा सामने प्रधानमंत्री का नजर आता है, यह दुर्भाग्य की बात।
गौरव जी, गौरव जी, वो सीधा पीएम पर हमला कर रही है।
अंदर से बौखलाई हुई है, तरस आने लगा मुझे। और तरस क्यों आया मैं आपको बताऊं। पूरी चर्चा में मैंने आंकड़े दिए, वो सवाल पूछे जो जनता पूछ रही है। मुझे किसी भी आंकड़े का दुरुस्त उत्तर कि वो आंकड़ा गलत है या हमने बेहतर किया, आपने खराब किया है, इन्होंने बताया नहीं। दूसरी बात इन्होंने कही राहुल गांधी की छवि खराब करने के लिए करोड़ों करोड़ों रुपया लगाते हैं, जिसकी छवि राजनीतिक तौर पे, और मैंने कारण बता दिए हैं, सौ रुपए की विश्वसनीयता ना हो, उसकी छवि बिगाड़ने के लिए हमें कुछ करने की आवश्यकता नहीं है।
हाँ।
मैं केवल इतना ही आपसे कहना चाहता हूं, बराक ओबामा जिसका आपने जिक्र किया, उसकी ही बात याद दिलाता हूं। बराक ओबामा ने अपनी पुस्तक में लिखा, अंजना जी, राहुल गांधी उस छात्र की तरह लगता है जो प्रयास तो बहुत करता है, दिखना तो अच्छा चाहता है, लेकिन उसमें बहुत ही सतही जानकारी है, वो गंभीर नहीं है, मंद बुद्धि है। 80 करोड़ लोगों को राशन मिलना दो साल तक, ये अपने आप में एक उदाहरण है कि कैसे नेता केवल अपने परिवार की चिंता नहीं करता, वो पूरे देश को अपना परिवार मानता है।
ठीक। ठीक। सुप्रिया जी, सुप्रिया जी,
अरे अंजना जी अब मेरे पास भी आ जाइए, बस हो गया प्रवचन। अंजना जी मुझे नहीं पता आप कभी जाती हैं कि नहीं, लेकिन आज एक एंकर होने के नाते मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करती हूं, आज सब्जी वाले के पास जाइएगा। बचपन में हम देखते थे सब्जी वाले के पास कोई जाता था तो धनिया मिर्चा तो ऐसे ही फ्री में डाल देते थे। सौ रुपए किलो है हरा मिर्चा।
हम्म, हम्म।
अरे मैं तभी कह रहा था तरस आता है इनको, ये चिंता हो जाती है कि ये तथ्यों पे क्यों बात कर रहे हैं।
अच्छा ठीक है, प्लीज अब पर्सनली, पर्सनली Gaurav ji, Gaurav ji थर्टी सेकेंड से जल्दी से पूरा कीजिए जी।
बिल्कुल नहीं, कोई पर्सनल, मैंने पूरी डिबेट में क्यों पर्सनल बात करेंगे भाई, क्यों?
जी हाँ
हमारी तो साथी हैं, मैं तो चाहूंगा उनको एक मैं मुस्कान का कारण दे दूं, हमेशा इतना गुस्से में क्यों रहे भाई। कहता हूं 2024 में आप देखिएगा double digit party single digit party बनेगी, और ये जो उपलब्धि होगी ये न, ये होगी राहुल गांधी की। डबल डिजिट पार्टी को सिंगल डिजिट पार्टी बनाएंगे राहुल गांधी,
थोड़ा लंबा हो गया प्रवचन।
ठीक है।
कांग्रेस पार्टी।
दोस्तों अगर आपने वीडियो अंत तक देखी है तो उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो कैसी लगी कमेंट्स करके जरूर बताना। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं बहुत जल्द अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।